इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे VEDANTA लिमिटेड के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं इस बार VEDANTA के नंबर्स कैसे रहे। तो आउटकम की बात करें तो कंपनी ने अपने क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी, जिसमें कि कंसोलिडेटेड और स्टैंडलोन रिजल्ट्स हैं along with the limited review reports. उसके अलावा एक कंप्लायंस अंडर रेगुलेशन देखने को मिल रहा है। तो इसके अलावा अदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है, ना ही dividend, ना ही बोनस, ना ही स्प्लिट। इन तीनों चीज़ों से रिलेटेड हमें कोई भी अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिल रही। तो चलिए देखते हैं VEDANTA के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही पाँच से दस मिनट में अपडेट आपको मिल जाएगा। सारे फिगर करोड़ में क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। तो पहले बात करते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, जो कि ईयरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में जो कंपनी का टोटल रेवेन्यू था वो अप्रॉक्स thirty three thousand three forty two crore का था, वो इस बार थर्टी फाइव थाउजेंड पे आ गया और क्वार्टरली थर्टी फोर से थर्टी फाइव पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह रेवेन्यू बढ़ा है और मार्केट का एस्टिमेट जो था वो thirty six thousand ninety two crore का था, जो कि बीट नहीं कर पाए रेवेन्यू। तो मार्केट एस्टिमेट को तो बीट नहीं किया, बट ग्रोथ आपको दोनों जगह देखने को मिलेगी। अदर ऑपरेटिंग इनकम और अदर इनकम ऐड करेंगे रेवेन्यू में तो आएगी टोटल इनकम, जो कि थर्टी फोर से थर्टी सिक्स पे आ गई, क्वार्टरली thirty six thousand ninety three से थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे। तो इनकम में तो ग्रोथ आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह देखने को मिलेगी। देन एक्सपेंसेस की अगर बात करें कंपनी के खर्चों की, जो कि थर्टी वन थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड पे आ गए और क्वार्टरली थर्टी वन से थर्टी थाउजेंड पे। तो इस बार के जो एक्सपेंसेस हैं वो आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह डाउन देखने को मिल रहे हैं, जबकि कंपनी की इनकम बढ़ी है, जो कि काफ़ी अच्छा प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ, जो कि लास्ट ईयर की अगर बात करें तब कंपनी को थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार फाइव थाउजेंड नाइन्टी फाइव पे आ गया और क्वार्टर फोर में ट्वेंटी टू हंड्रेड के प्रॉफिट थे, वो इस बार फाइव थाउजेंड पे आ गए। और मार्केट की एस्टिमेट सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी थ्री हंड्रेड करोड़ की थी प्रॉफिट की, जो कि हमें बीट होती हुई देखने को मिली। टू थ्री फाइव थ्री करोड़ का एग्जैक्ट एस्टिमेट था, जो कि डबल से बीट होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो प्रॉफिट को तो काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी ने बीट किया in terms of market estimate, और इस बार के प्रॉफिट आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह ग्रो करते हुए देखने को मिलेंगे। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में सेवन पॉइंट वन वन से नाइन पे आ गया ईयरली और थ्री से नाइन पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट ग्रो किए सेम ईपीएस में भी ग्रोथ देखने को मिल रही। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छे नंबर्स पब्लिश हुए ड्यूरिंग मार्केट आवर्स अनाउंसमेंट हुई। तो ये देख सकते हैं आप, रिजल्ट आते ही एक अच्छी खासी तेज़ी भी आई थी अभी एक परसेंट के करीबन की, और फिलहाल पॉइंट एट जीरो परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही। तो आपके पास VEDANTA के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।